हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आप लोग को मैं Business Regulatory Framework व्यावसायिक नियमन रूपरेखा पढ़ा रही थी। तो इससे पहले के चैप्टर में आप लोग का कंप्लीट हो गया था कि न्यायोचित प्रतिफल एवं उद्देश्य क्या होते हैं। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर जो है आप लोगों का, स्पष्ट रूप से व्यर्थ घोषित ठहराव, agreement expressly declared as void, यानी कि कुछ ऐसे ठहराव होते हैं जो कि स्पष्ट रूप से व्यर्थ होते हैं, तो उनके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है। चलिए शुरू करते हैं। तो कुछ इस तरह के ठहराव जो कि भारतीय अनुबंध अधिनियम जो है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो है, उसके अकॉर्डिंग क्या होते हैं, स्पष्ट रूप से, यानी कि जैसे ही वो ठहराव किए जाएंगे उसकी बात भी की जाती है तो भी वो व्यर्थ हो जाते हैं। तो कौन से ऐसे ठहराव होते हैं, तो जो विवाह में रुकावट डालने वाले ठहराव होंगे, व्यापार में रुकावट डालने वाले ठहराव होंगे, वैधानिक कार्यवाही में रुकावट डालने वाले ठहराव होंगे, अनिश्चित अर्थ वाले ठहराव होंगे, बाजी के ठहराव होंगे या फिर असंभव कार्य करने के ठहराव होंगे। ये जो ठहराव होते हैं वो स्पष्ट रूप से व्यर्थ घोषित ठहराव होते हैं। तो अब इनको हम एक एक करके डिटेल में पढ़ेंगे, एक्सप्लेन करके समझेंगे कि ये ठहराव कौन से हैं। तो सबसे पहले हम जो लेते हैं वो हो जाएगा विवाह में रुकावट डालने वाला ठहराव, agreement in restraint of marriage. क्या हो जाता है कि जब किसी भी व्यक्ति, कोई दो व्यक्ति हैं आपस में, किसी तीसरे व्यक्ति के विवाह में, मैरिज में जो रुकावट डालने के लिए किसी तरह का ठहराव कर रहे हैं, तो वो ठहराव क्या हो जाता है, वो ठहराव स्पष्ट रूप से व्यर्थ होता है, बशर्ते कि वो जो भी व्यक्ति है वो वयस्क है। उस वयस्क व्यक्ति की अगर बात हो की जा रही है कि वयस्क व्यक्ति है उसका विवाह में रुकावट डालने की बात हो रही है, तो वो ठहराव क्या होगा, व्यर्थ होगा। लेकिन कोई अवयस्क व्यक्ति है, जो कि हमारा जो इंडियन लॉ है, जो अधिनियम है, वो कहता है कि एक अवयस्क व्यक्ति जो है जब तक वो अठारह वर्ष की आयु पूरी नहीं कर लेता है उसका विवाह नहीं किया करना चाहिए, तो तब तक के लिए अगर उससे पहले वयस्क नहीं है वो, तब अगर रुकावट डालने का तब तो वो वैध होगा। लेकिन अगर वो व्यक्ति वयस्क है और वयस्क होने पर अगर उसकी जो विवाह में रुकावट डालने के लिए कोई ठहराव किया जा रहा है तो वो व्यर्थ होता है। तो जो अनुबंध अधिनियम है उसके अनुसार प्रत्येक ऐसा ठहराव जो अवयस्क के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति के विवाह में रुकावट डालना हो व्यर्थ होता है। Every agreement in restraint of the marriage of any person other than a minor is void. वही चीज़ कह रहा है कि अगर वयस्क के अलावा और किसी भी व्यक्ति के विवाह में रुकावट डालने के लिए ठहराव किया जाएगा तो ठहराव क्या हो जाता है, व्यर्थ हो जाता है। सेकंड आ जाएगा व्यापार में रुकावट डालने वाले ठहराव, agreement in restraint of trade. तो यहाँ पर आपसे कह रहा है कि अगर किसी ऐसे तरह का ठहराव किया जाता है तो भारतीय अनुबंध अधिनियम के अनुसार कि प्रत्येक ऐसा ठहराव जिसका उद्देश्य किसी व्यक्ति की वैध धंधा, व्यवसाय, व्यापार अथवा कारोबार के अधिकार से वंचित करता हो, तो उस सीमा तक वो क्या हो जाएगा, व्यर्थ माना जाएगा या वह व्यर्थ होगा। यहाँ पर क्या मतलब है, उस सीमा जो एक शब्द आपका जुड़ा है कि उस सीमा तक व्यर्थ होगा का मतलब ये हो जाएगा कि कोई ऐसा ठहराव जो दो भागों में विभक्त किया जाता है उसमें से केवल वह भाग वैध होगा जो कि रुकावट डालना नहीं होगा और दूसरा भाग जिससे कि रुकावट हो रही हो वो क्या हो जाएगा, व्यर्थ हो जाएगा। लेकिन अगर उसे हम दो भागों में नहीं बांट सकते हैं तो पूरा का पूरा जो ठहराव होता है वो व्यर्थ होता है। तो यहाँ पर अर्थ ये हो जाएगा इसका कि कोई भी इस तरह का ठहराव नहीं किया जा सकता, क्योंकि आपका भारत देश में सबको अपना व्यवसाय स्वतंत्र रूप से करने की स्वतंत्रता है। अगर ऐसा व्यवसाय किया जा रहा है जो कि वैध है, जिसका उद्देश्य किसी को अका अहित करना नहीं है, तो वहाँ पर उस व्यवसाय को करने की उसको पूरी स्वतंत्रता होती है। लेकिन इसके भी कुछ अपवाद बताए गए हैं। तो अपवाद क्या हो जाएंगे? पहला अपवाद हो जाएगा इसका जो एक्सेप्शन जिसे बोलते हैं, व्यापार की ख्याति का विक्रय, sale of goodwill of business. कि अगर किसी व्यक्ति ने, आपने गुडविल के बारे में पढ़ा ही होगा अकाउंट्स में, ये गुडविल क्या होती है, तो अगर किसी व्यक्ति को गुडविल कोई अपनी दूसरे व्यक्ति को जो है सेल कर रहा होगा तो जितने समय के लिए सेल की गई है या जितनी देर के लिए भी सेल की गई है उस टाइम तक वो जो है विक्रय क्या होगा उसका वैध माना जाता है। दूसरा हो जाएगा विद्यमान साझेदारों पर प्रतिबंध, रिस्ट्रिक्शंस ऑन कंटिन्यूइंग पार्टनर्स। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि अगर साझेदार आपस में जो पार्टनरशिप होती है उसमें कोई भी पार्टनर आपस में अगर ठहराव कर सकते हैं कि जब तक वो फर्म में साझेदार हैं वो फर्म के कारोबार के अतिरिक्त जो फर्म का बिजनेस है उसके अलावा और कोई भी बिजनेस नहीं करेंगे, तो वो भी वैध होगा। साझेदारी भंग होने अथवा उसकी आशंका पर in case of dissolution of partnership or its chances, कि अगर जो साझेदारी की गई है या वो साझेदारी भंग हो रही है या भंग होने की आशंका यानी कि टूट रही है, समाप्त हो रही है, समाप्त होने की आशंका है, तो सहमत हो सकते हैं कि जो फर्म के सभी साझेदार हैं किसी निश्चित सीमाओं के अंदर इस प्रकार को कोई व्यवसाय नहीं करेंगे बशर्ते ये प्रतिबंध उचित हो। मतलब उनको आप ये करना कि अगर जो है फ्यूचर में भंग हो रही है, भंग होने की संभावना है, तो उस टाइमिंग तक वो उसी तरह का व्यवसाय नहीं करेंगे, ये चीज़ हो जाएगी। फिर आ जाता है सेवा संबंधी ठहराव, एग्रीमेंट रिलेटिंग टू सर्विसेज। कुछ सर्विसेज ऐसी होती हैं जहाँ आप वहाँ पर काम कर रहे हो तो वहाँ पर भी कुछ वो प्रतिबंध लगाते हैं कि ये कार्य आप नहीं कर सकते हैं या इतने टाइम तक आप छोड़ के नहीं जा सकते हैं या इसी तरह को कोई और जगह आप सर्विस नहीं कर सकते हैं, तो वो चीज़ जो होती है तो वो भी क्या होगी, वैध मानी जाएगी। साझेदारी से मिलता जुलता कार्य, business similar to partnership business. तो यहाँ पर यह होता है कि साझेदारी जो होगी, जो भी कार्य हो किया जा रहा है साझेदारी में मिल करके, तो उसी से मिलता जुलता सेम वैसा ही कोई कार्य दूसरा व्यक्ति जो भी साझेदार होंगे आपस में वो व्यक्ति नहीं कर सकते। दूसरा आ जाता है व्यापारिक संयोजन द्वारा प्रतिबंध, रिस्ट्रिक्शन बाय ट्रेड कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पर ये रहता है कि एक ही तरह का व्यवसाय, एक ही तरह का बिजनेस करने वाली कई फर्म है, कई कंपनीज हैं, आपस में मिल करके कोई जो है कार्य कर रही होती हैं या किसी तरह का का। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखने योग्य है कि जो है एकाधिकार या मोनोपोली जिसे बोलते हैं उसको एक स्थापित करने के लिए नहीं मिल सकती हैं, क्योंकि जो एकाधिकार आपका अधिनियम बना है उसके जो भी उसमें चीज़ें दे रखी हैं उसके विपरीत कोई कार्य नहीं किया जा सकता है। एकाधिकार प्रतिबंधात्मक कानून जो है आपका एम आर टी पी एक्ट जो है उसके विरुद्ध कोई भी कार्य नहीं किया जा सकता। इसके अलावा वो आपसी जो प्रतियोगिता को रोकने के लिए कभी-कभी आपस में मिलकर के ठहराव भी कर लेती हैं। फिर आ जाता है व्यापारिक व्यवहारों की स्वतंत्रता पर रोक, restriction on freedom of business transactions. यहाँ पे रहता है कि व्यापारिक व्यवहारों की स्वतंत्रता को प्रतिबंधित करना, कि जो भी ठहराव वैध होते हैं बशर्ते ऐसे ठहराव का उद्देश्य क्या हो, एकाधिकार की स्थापना करना ना हो। अगर एकाधिकार की स्थापना करने के उद्देश्य से ठहराव नहीं किया जा रहा है तो वो ठहराव क्या होगा, वैध होगा। तो ये हो जाते हैं वो सारे अपवाद या एक्सेप्शंस जिसकी वजह से क्या होगा, जो व्यापार में बाधा डालने वाला आपका पॉइंट है, तो अगर ये सारे कार्य किए जा रहे हैं या इनकी वजह से प्रतिबंध लगाए जा रहे हैं तो फिर वो अवैध नहीं होते या व्यर्थ नहीं होते। लेकिन इसके अलावा अगर जो व्यापार में बाधा डालने के उद्देश्य से कोई भी ठहराव किया जाएगा तो वो व्यर्थ हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाता है वैधानिक कार्यवाही में रुकावट डालने वाले ठहराव, agreement in restraint of legal proceedings. किसी भी ऐसा तरह का ठहराव किया जा रहा है जो कि जो वैधानिक कार्यवाही किसी भी तरह की करनी है उसमें बाधा डालता हो, तो ऐसा ठहराव क्या हो जाता है, क्योंकि न्याय के मार्ग में जो भी जस्टिस हो रहा है उसके मार्ग में किसी भी तरह का कोई भी बाधा डाली जाती है तो वो क्या हो जाती है, व्यर्थ होती है। तो वही चीज़ यहाँ पर भी लागू हो जाएगी कि अगर वैधानिक कार्यवाही कोई भी कोई भी लीगल प्रोसीजर्स हो रहे हैं तो उसमें बाधा डालने के लिए कोई कार्य किया जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, व्यर्थ हो जाएगा। तो इसके संबंध में अधिनियम क्या कहता है, प्रत्येक ऐसा ठहराव जिसके द्वारा कोई पक्षकार किसी ठहराव के अधीन उससे संबंधित अपने अधिकारों को साधारण न्यायालय में प्रचलित वैधानिक कार्यवाही द्वारा प्रवर्तित कराने से पूर्णतः रोका जाता है अथवा जो उस समय को सीमित करे जिसके भीतर वह अपने अधिकारों को प्रवर्तित करा सकता है, उस सीमा तक व्यर्थ होता है। यहाँ पर कहने का अर्थ ये है कि दो व्यक्ति हैं कोई, तो दो व्यक्ति में से कोई एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से इस तरह का कोई ठहराव नहीं कर सकता है, उसके विरुद्ध या फिर उसके अगेंस्ट में कोई भी वैधानिक कार्रवाई किसी भी संबंध में नहीं करेगा। इस तरह का अगर ठहराव किया जा रहा है तो वो व्यर्थ होता है। क्यों? क्योंकि जो भी उसको वैधानिक अधिकार मिले हैं अपने देश से, जो भी उसको जो है राइट्स मिले होंगे वो उसके अगेंस्ट हो जाता है, इसलिए वो इस तरह का कोई भी अनुबंध नहीं करता। अगर किया जाएगा तो वो क्या होगा, व्यर्थ होगा। यही कह रहा है आपका ये पॉइंट। नेक्स्ट आ जाता है अनिश्चित अर्थ वाले ठहराव, एग्रीमेंट इन्वॉल्विंग अनसर्टेनिटी। मतलब यहाँ पर यह है कि अनिश्चित अर्थ वाले ठहराव, ऐसा ठहराव जिसका अर्थ निश्चित ना हो अथवा निश्चित ना किया जा सकता हो, वो व्यर्थ होता है। Agreement the meaning of which is not certain और capable of being made certain are void. अगर इस तरह के कोई ठहराव किया जाए जिसमें जो अर्थ होगा वो पूरी तरह से स्पष्ट नहीं हो पा रहा है, पूरी तरह से क्लियर नहीं हो पा रहा है कि किस चीज़ से रिलेटेड किए गए हैं। जैसे कि अगर एग्जाम्पल के तौर पर ले हम, राम और श्याम दो व्यक्ति हैं, राम श्याम को सौ लीटर तेल बेचने के लिए एग्रीमेंट करता है, एक ठहराव करता है। तो यहाँ पर अगर जो है एग्रीमेंट हो जाता है, लेकिन क्या है वो एग्रीमेंट क्लियर नहीं है। क्यों क्लियर नहीं? क्योंकि जो तेल की बात की गई, ऑयल की बात की गई, ये क्लियर नहीं है कि वो किस तरह का ऑयल है। तो ये क्या हो जाएगा, अनिश्चितता के कारण क्या होगा, व्यर्थ ठहराव होगा। क्योंकि यहाँ पर ये क्लियर नहीं है कि जो भी आपने पढ़ा था, जो ठहराव होते हैं उसमें ये अर्थ निश्चित होना चाहिए कि किस अर्थ से किए जा रहे हैं और सामने वाला भी उसी अर्थ को समझेगा, तभी क्या होता है वो ठहराव पूरी तरह से परिवर्तनीय होता है और वो अनुबंध बनता है। यहाँ पर ये क्लियर ही नहीं है कि जो उसकी सामग्री, जो प्रतिफल है मेनली, वो प्रतिफल एग्जैक्टली है क्या, इसलिए ये क्या हो जाएगा, ठहराव व्यर्थ हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा बाजी के ठहराव, एग्रीमेंट ऑफ वैगरिंग। तो बाजी के ठहराव क्या होते हैं? तो बाजी के ठहराव में जो अनुबंध अधिनियम वो कहता है कि बाजी या शर्त के ठहराव व्यर्थ होते हैं, agreements by way of work are void. बाजी के ठहराव में क्या होता है, तो न्यायाधीश हॉकिंस जो थे उन्होंने बहुत अच्छी डिफिनेशन दी है इसकी। अगर इसे डिफिनेशन को समझ लेंगे तो हम आसानी से समझ जाएंगे कि बाजी के ठहराव क्या होता है। तो इन्होंने जो डिफिनेशन दी है उसके अकॉर्डिंग बाजी का ठहराव वह है जिसमें दो व्यक्ति किसी अनिश्चित घटना के विषय में विपरीत विचार रखते हुए परस्पर यह ठहराव करते हैं कि उस घटना के निश्चित हो जाने पर एक व्यक्ति की दूसरे पर जीत होगी और दूसरा पहले को कुछ धन या वस्तु देगा। तो एक चीज़ क्लियर हुई हमें पहले क्या कि कोई अनिश्चित घटना के घटित होने पर जो है हो रहा है तो ये भविष्य से रिलेटेड हो जाएगा कि भविष्य में कोई घटना के घटित होगी या नहीं होगी, उसके संबंध में क्या होगा, आपस में कोई भी ठहराव होगा जिसमें एक उसके पक्ष में होता है, दूसरा क्या हो जाएगा, उसके विपक्ष में हो जाएगा। अगर वो घटना घटित होती है या नहीं होती है तो उसके लिए कुछ बदले में धन या वस्तु दी जाएगी। तो बाजी में रखे वस्तु या धन के अतिरिक्त ठहराव के पक्षकारों का अन्य कोई भी हित नहीं रहेगा। जिस पर भी दाव लगाया गया है, बाजी लगाई गई है, सिर्फ उसी चीज़ से रिलेटेड वो चीज़ें होती हैं, बाकी अन्य कोई भी प्रतिफल नहीं होगा। किसी व्यक्ति का हारना या जीतना घटना के परिणाम पर निर्भर करता है, उस घटना के घटित होने पर निर्भर करेगा उस व्यक्ति का जीतना या फिर हारना। तो ये हो जाएगा बाजी का ठहराव। अच्छा, अब देख लेते हैं इसके लक्षण क्या होते हैं, थोड़ा इंपॉर्टेंट है ये। एसेंशियल्स ऑफ एग्रीइंग एग्रीमेंट, ऐसे ठहराव में कुछ निश्चित धन या धन के बदले कोई वस्तु देने का वचन होता है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसमें क्या होगा, जो ठहराव होता है उसके बदले में जो प्रतिफल होगा उसमें कोई निश्चित धन होगा या फिर कोई वस्तु होगी। फिर आ जाता है यह वचन किसी घटना के घटित होने या न होने पर आधारित होता है कि वो घटना घटित होगी या फिर नहीं होगी, तो भविष्य से संबंधित है। घटना क्या होती है, अनिश्चित होती है, जिसका हमें पहले से नहीं पता होता कि घटित होगी या नहीं होगी। इसमें प्रत्येक पक्षकार जीतने या हारने की स्थिति में होता है। एक पक्षकार की जीत दूसरे की हार और दूसरे की जीत पहले की हार होनी चाहिए, यानी कि यही होता है कि एक व्यक्ति जीतता है और दूसरा व्यक्ति हारेगा। उसके बाद आ जाता है एक पक्षकार को कुछ लाभ और दूसरे पक्षकार को कुछ हानि अवश्य होनी चाहिए। ऐसी बात है, जो व्यक्ति जीतेगा उसको लाभ होगा, जो व्यक्ति हारेगा उसको हानि हो जाएगी। पक्षकारों का जीतना या हारने के अतिरिक्त ठहराव में अन्य कोई हित नहीं होता। घटना का घटित होना या ना घटित होना दैवाधीन होना चाहिए, यानी कि पूरी तरह से अनएक्सपेक्टेड हो, आपको नहीं पता है कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, तो वो हो जाते हैं बाजी के ठहराव। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे हम लें, जैसे आप लोग ही हैं, दो व्यक्ति हैं, आप लोग के कोई फ्रेंड है, आपस में आप लोग ये जो है एक दूसरे के साथ बेट लगाते हैं कि जैसे दिन में बारिश हो गई तो आप लोग जो है फाइव हंड्रेड रुपीज़ देंगे, और दूसरा कहता है अगर नहीं हुई तो आप उसको देंगे, तो वही हो जाता है बाजी का ठहराव। जो आपस में एक दूसरे से हम लोग बेट लगाते हैं और उसके बदले में जो पैसे अगर धनराशि कोई दी जा रही है, कोई वस्तु दी जा रही है, तो वो हो जाता है बाजी का ठहराव। इसके बाद आ जाता है असंभव कार्य करने के ठहराव, agreement to do impossible act. ऐसे कार्य जो कि संभव है ही नहीं, असंभव है, तो इसके संबंध में भारतीय अनुबंध अधिनियम है जो क्या कहता है, किसी ऐसे कार्य को करने का ठहराव जो स्वयं असंभव हो, व्यर्थ है। An agreement to do an act impossible in itself is void. कोई ऐसा कार्य किया जा रहा है जो शुरू से ही असंभव है, किया ही नहीं जा सकता। जैसे कि बहुत बात ये बोली जाती है कि आसमान से तारे तोड़ के लाना, लेकिन क्या पॉसिबल है कोई तारे तोड़ के ला सकता है? नहीं ला सकता है। तो वृक्ष के पत्ते गिनना, वृक्ष के पत्ते किसी पेड़ के पत्ते कोई नहीं गिन सकता, असंभव कार्य है। तो ये क्या हो जाते हैं कि कोई ऐसा कार्य जो कि पॉसिबल ही नहीं है होना, तो असंभव कार्य करना हो जाएगा। तो इस तरह का कोई ठहराव किया जाता है तो क्या हो जाता है, वो व्यर्थ होता है। तो ये थे कुछ इस तरह के ठहराव जो कि स्पष्ट रूप से क्या होते हैं, व्यर्थ होते हैं। कहीं भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, इस तरह का ठहराव दिया हो, आपसे पूछा जाए कि ये ठहराव क्या है, तो आप आसानी से लिख सकते हैं कि ये ठहराव क्या हो जाएगा, स्पष्ट रूप से व्यर्थ हो जाएगा। तो आज के चैप्टर आपका यहाँ पर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे इसका जो नेक्स्ट चैप्टर है, जिसमें कि आप लोग पढ़ेंगे संयोगिक अनुबंध, जिसमें कि आप लोग पढ़ेंगे संयोगिक अथवा संभाव्य अनुबंध, कंटिजेंट कॉन्ट्रैक्ट, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा। आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और फ्रेंड्स साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.